हेलो बच्चों, मैं हरीश मठपाल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने Gyansagar Mathpal चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Exercise 10.2 का क्वेश्चन नंबर 12, 10th class maths NCERT। हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 12 को अगर हम रीड करें तो एक ट्राइंगल एबीसी हमने बनाया है जिसके अंदर एक सर्कल है। सर्कमस्क्राइब सर्कल का मतलब किसी चीज़ के अंदर सर्कल बन रहा है जिसका रेडियस है बच्चों 4 सेंटीमीटर। देखते हैं हम लोग गिवन। सबसे पहले हमें एक ट्राइंगल दिया है ए बी सी, ये ट्राइंगल हमें गिवन है और बच्चों इसके अंदर, ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे हमें बी डी 8 सेंटीमीटर दिया है, ठीक है, एक पॉइंट ले लिया हमने बी डी, ये हमें 8 सेंटीमीटर गिवन है और दूसरा जो डी सी है वो हमें 6 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। ध्यान से देखते हैं ग्राफ को, ग्राफ हमें गिवन है, बस थोड़ा स्टेप बाय स्टेप समझना है। तो बी डी और सी डी हमें दे रखा है, वहां पे लिखा हुआ है क्लियर कि सेगमेंट बी डी और डी सी जो है उनकी लेंथ जो है दे रखी है, जो उसको 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हमें दे रखे हैं, ठीक है। अब बच्चों circumscribe a circle of radius 4 centimetre, इसके अंदर हमने एक सर्कल खींचा रेडियस 4 सेंटीमीटर लेके, ठीक है, जिसका सेंटर हमने ओ ले लिया। तो ये 4 सेंटीमीटर हमने जो है सेंटर लेके, रेडियस लेके एक सर्कल ड्रॉ किया है, सर्कमस्क्राइबिंग ए सर्कल। उसके बाद बच्चों ये यहाँ पे रेडियस हो गया जो है 4 सेंटीमीटर और ये रेडियस हो गया हमारा ओ ई 4 सेंटीमीटर और बच्चों ओ एफ ये भी रेडियस है 4 सेंटीमीटर। तो इतना हमें गिवन है। अब हमें क्या फाइंड करना है बच्चों, हमें ए बी जो ट्रायंगल का एक पार्ट है और दूसरा जो ए सी, इन दोनों की लेंथ हमें निकालनी है। ए बी और ए सी इन दोनों की लेंथ हमें निकालनी है। तो देखते हैं हम लोग कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले अगर हम ध्यान से देखें तो हमने एक पॉइंट लिया सी पॉइंट, जो सर्कल के एक्सटीरियर पॉइंट है, जो सर्कल का बाहर का पॉइंट है। इस पॉइंट से हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया सी डी और दूसरा टेंजेंट ड्रॉ किया सी एफ। बच्चों आपने पढ़ा कि बाहर किसी पॉइंट से जो टेंजेंट हम ड्रॉ करते हैं उनका लेंथ बराबर होता है। तो बच्चों यहाँ पे जो सी डी है और जो सी एफ है इन दोनों का लेंथ बराबर होगा और ये होगा 6 सेंटीमीटर मीटर जो भी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा हमने तो सी एफ जो है यहाँ पे कितना आया 6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो उसका रीजन वही है कि बाहर किसी पॉइंट से जो भी टेंजेंट हम ड्रॉ करते हैं उसका जो लेंथ है वो बराबर होता है। तो बच्चों अब हमने जो एक पॉइंट ले लिया बी पॉइंट, अब इस बी पॉइंट से हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया बी डी और दूसरा टेंजेंट ड्रॉ किया बीई तो बच्चों इनका लेंथ भी बराबर होगा, क्योंकि बाहर किसी पॉइंट से जो भी टेंजेंट हम ड्रॉ करते हैं उनका लेंथ बराबर होता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें बी डी और बी ई, इन दोनों का लेंथ जो है कितना होगा, एट। ठीक है, तो यहाँ पे जितना बी डी अगर एट है तो ऊपर वाला भी एट होगा। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए लेट कर लेते हैं। हमने फिर एक पॉइंट ले लिया ए पॉइंट, और ए पॉइंट से जो हमने ए पॉइंट लिया और ए पॉइंट से जो टेंजेंट हमने ड्रॉ किया उसे हम लेट कर लेते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग कि हमने लेट कर लिया कि जो ए एफ है उसे हमने बच्चों एक्स मान लिया। तो ए एफ बाहर एक पॉइंट ए है, वहां से दो टेंजेंट ड्रॉ किए हैं तो दोनों का लेंथ बराबर होगा, दोनों का जो लेंथ है वो बराबर होगा। तो यहाँ पे बच्चों ए एफ और ए ई दोनों का लेंथ बराबर होगा, दोनों एक्स होगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी एक्स होगा। अब हम क्या करेंगे, पूरा का पूरा ट्रायंगल कंसीडर करेंगे हम लोग। पूरा ट्रायंगल हमारे पास है ए बी सी, और नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था कि अगर किसी ट्रायंगल की तीनों साइड्स हम कंसीडर करके एरिया निकालते हैं हीरोन्स फॉर्मूला से। तो यहाँ पे अगर हम ट्रायंगल ए बी सी की बात करें बच्चों, तो यहाँ पे बी सी इसकी पहली साइड है जिसको हमने ए मान लिया पहली एक साइड को। तो अगर हम देखें बी सी पूरी साइड देखें हम लोग ये, तो ये एट और सिक्स, एट और सिक्स को ऐड करेंगे हम लोग तो ये आ जाएगा फोर्टीन। तो यहाँ पे पूरी की पूरी साइड जो बी सी है वो हो जाएगा एट प्लस सिक्स, ये वाला एट इसमें हम ऐड कर देंगे ये सिक्स, ठीक है, ये एट और सिक्स, तो पूरी साइड बी सी मिल जाएगी। ऐसे ही बच्चों इसकी दूसरी साइड हम बात करें, जैसे हम बात करते हैं ए सी, ए सी को हम ट्रायंगल की दूसरी साइड बी मान लेते हैं, जो होगा सिक्स प्लस एक्स, पूरा ए बी है ना, ए सी सॉरी, तो ए सी की साइड हो जाएगी बी जो है सिक्स प्लस एक्स। तो ये यहाँ पे कंसीडर किया हमने दूसरी साइड। ट्रायंगल की तीसरी साइड अब है ए बी। अब ए बी जो तीसरी साइड है बच्चों वो होगा एट प्लस एक्स, ये एट है और ये एक्स है, तो ये हो जाएगा एट प्लस एक्स। ठीक है, तो इस प्रकार से तीनों साइड और इस साइड को हमने मान लिया सी। तो बच्चों हीरोन्स फॉर्मूला में सबसे पहले हम हाफ ऑफ द पेरीमीटर निकालते हैं, एस निकालते हैं, और एस निकालने का फॉर्मूला होता है A plus B plus C upon two. ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब ए कितना है देखो, ए देखो, ए हमारे पास है फोर्टीन और बच्चों बी कितना है? बी है हमारे पास सिक्स प्लस एक्स और बच्चों सी कितना है? एट प्लस एक्स और इसके अपॉन में आ जाएगा टू। अब हम 14 में 6 ऐड करेंगे 20, 20 में 8 ऐड करेंगे बच्चों तो ये हो जाएगा 28 प्लस एक्स और एक्स को जोड़ेंगे तो कितना होगा? 2x अपॉन में 2। तो ये s निकल रहा है हमारा, तो s निकल गया, ऊपर हमने 2 कॉमन ले लिया तो ये 14 प्लस एक्स, इसको कैलकुलेट कर रहे हैं हम लोग, इसकी कैलकुलेशन बता रहे हैं, 2 कॉमन ले लिया अपॉन में 2। तो बच्चों यहाँ पे s की वैल्यू निकल के आ गया 14 प्लस एक्स, तुम्हारा s कितना आ गया? 14 प्लस एक्स। अब हम एरिया निकालेंगे भाई, एरिया किसका निकालने जा रहे हैं हम लोग? ए बी सी, जो पूरा का पूरा ट्रायंगल है उसका एरिया निकाल रहे हैं। तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है भैया? एस, एस माइनस ए और एस माइनस बी और होता है एस माइनस सी। तो ये हीरोन्स फॉर्मूला का एरिया निकालने का फॉर्मूला हो गया। ये हमने ज्वाइन कर लिया, ए से ओ को ज्वाइन किया, सी से ओ को और ये ओ बी को। तो अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं। अब यहाँ पे बच्चों हमारा जो एस की वैल्यू निकल के आई है वो है 14 प्लस एक्स, ठीक है, और ए हमारा 14 था और बच्चों बी हमारा 6 प्लस एक्स और तीसरी साइड जो है वो है 8 प्लस एक्स। तो जो हीरोन फॉर्मूला है वो है ए बी सी का एरिया हम निकालेंगे तो वो है रूट के अंदर, हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है ये, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो अब हम इसको रखते जाएंगे बच्चों। सबसे पहले हमने एस की वैल्यू रख दी, एस कितना आया था हमारा 14 प्लस एक्स, फिर इस एस को ब्रैकेट स्टार्ट, फिर ये जो एस है 14 प्लस एक्स, ए कितना है बच्चों हमारा, ए है हमारा, ये ए है तो 14। फिर हम इसको पूरा सॉल्व करेंगे, एस, एस की जगह क्या रखेंगे हम लोग, 14 प्लस एक्स, एस की जगह हम रखेंगे 14 प्लस एक्स, ठीक है, और 14 प्लस एक्स में से बच्चों हम बी माइनस कर देंगे तो बी हमारा है 6 प्लस एक्स, ठीक है। इस तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे, ये ब्रैकेट लगाएंगे, अगर ब्रैकेट नहीं लगाएंगे तो गलत हो जाएगा हमारा। फिर उसके बाद प्लस जो है एस, एस कितना है 14 प्लस एक्स और इसमें से माइनस करेंगे 8 प्लस एक्स। इस तरीके से बच्चों हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं हम लोग, अब ब्रैकेट हटाते हैं हम लोग, ये रूट लगा दिया हमने, 14 प्लस एक्स ऐसे ही उतारेंगे। फिर बच्चों ये 14 से 14 कैंसिल हो जाएगा तो ये एक्स बचा। फिर यहाँ पे हम ब्रैकेट, अ, में ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस सिक्स प्लस एक्स, तो ये माइनस ब्रैकेट हटेगा तो साइन बदल जाएंगे अंदर के। फिर बच्चों ऐसे ही हम दूसरा करेंगे, ये प्लस नहीं है सॉरी, यहाँ पे तो उसके बाद हो जाएगा 14 plus x minus eight minus x. इस तरीके से हमें इसे कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेशन ध्यान से करना है भाई, थोड़ा सा भी मिस्टेक होगा पूरा बेकार हो जाएगा, आंसर मैच नहीं करेगा। 14 प्लस एक्स लिखा, फिर एक्स लिखा बच्चों, 14 में से 6 माइनस कर दो, कितना आया 8, और एक्स से एक्स कट गया, ठीक है। फिर यहाँ पे भी एक्स से एक्स कट गया, 14 में से 8 माइनस करो 6 आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम कैलकुलेशन करने जा रहे हैं। तो ये पूरा का पूरा जो निकल के आया ये एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC, तो ये हमारा आ जाएगा 14 प्लस एक्स, हम ऐसे ही उतारेंगे, और ये हो जाएगा बच्चों एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट एक्स। तो हम इसके अंदर भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अभी हम इसको एज it ऐसे ही उतार रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही कर रहे हैं, ठीक है। अब बच्चों तो ये हमारा आ गया 14 प्लस एक्स और 48 एक्स, ठीक है। अब हम इसको आगे करेंगे 14 प्लस एक्स, तो यहाँ पे जो हमारा ट्रायंगल का एरिया आया था वो है A B C 14 plus x और बाहर से हमारा आया था 48 एक्स, ठीक है। ये एरिया हमारा निकल के आ गया, इसको इक्वेशन फर्स्ट बोल लेते हैं। अब देखते हैं बच्चों, अगर हम पूरे ट्रायंगल का एरिया निकालें एक साथ, तो बच्चों ए बी सी एरिया निकाल रहे हैं हम लोग, हमें इसका ट्रायंगल होगा ओ सी बी का एरिया, ध्यान से देखें ओ सी बी, ठीक है। पूरे उसको हमने तीन पार्ट में बांट दिया है। उसके बाद एरिया ए ओ बी या ओ ए बी, पूरा ट्रायंगल, बड़ा वाला ट्रायंगल जो ए बी सी है उसके तीन पार्ट हमने ले लिए। फिर है ओ ए सी। तो बच्चों ध्यान से ग्राफ को देखो अच्छी तरीके से कि अगर हम इसके तीन पार्ट है, इन तीनों पार्ट से ये पूरा का पूरा ट्रायंगल ए बी सी कवर हो जाता है। तो यहाँ पे हमें एक ट्रायंगल का एरिया और हमें एक फॉर्मूला याद होना चाहिए हीरोन्स के अलावा, वो है हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड। तो ओ सी बी को ध्यान से देखें बच्चों, अगर हम ध्यान से ओ सी बी को ध्यान से देखेंगे तो ये ट्रायंगल हमें कंसीडर करना है, ये वाला, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, ठीक है। इस वाले ट्रायंगल में हम जो फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं वो है हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड, ठीक है। तो हाफ बच्चों इसका बेस क्या है, बेसी, इसका एल्टीट्यूड क्या है, ओ डी, ठीक है। देखो ध्यान से, बेस जो है इसमें बेस ये है आपका बी सी और इसका एल्टीट्यूड है ओ डी। तो हमने ये वाला फॉर्मूला लगा दिया half base into altitude triangles का निकालने का, ठीक है। फिर ऐसे ही ट्रायंगल हम कंसीडर करेंगे ओ ए बी। अब हमने ट्रायंगल ले लिया ओ ए बी, ध्यान से देखना बेटा, ओ ये ट्रायंगल देखो, मैं ऐसे ये ट्रायंगल है ये ब्लू कलर में और ये ट्रायंगल। अगर इसका बेस देखोगे बच्चों तो इसका बेस है ए बी, ये बेस है। तो यहाँ पे हम लोग इसका भी half into base into altitude लगाएंगे यहाँ पे। तो हाफ बेस क्या है बच्चों, ए बी, और इसका एल्टीट्यूड है ओ ई जो रेडियस है, ठीक है। ऐसे ही हम तीसरे का भी निकालेंगे, ट्रायंगल ए ओ ए सी, इसका बेस क्या है बच्चों, ए सी, और इसका एल्टीट्यूड क्या है, ओ एफ। अब जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा ए ट्रायंगल ए बी सी का एरिया तो आपने निकाला है, तो वही लिख देंगे हम लोग 14 प्लस एक्स और बाहर से आ जाएगा 48x। अब ये कैलकुलेशन का पूरा खेल है। बी सी अगर हम देखें ध्यान से, बी सी ये है 14, 8 प्लस 6। बच्चों ओ डी तो यहाँ पे रेडियस है तो हमने रेडियस 4 लिख दिया, ठीक है। फिर उसके बाद A B, A B eight plus X bracket लगाए थे, और ओ ई हमारा जो है रेडियस है। फिर उसी प्रकार से हम इसको भी सॉल्व करेंगे, ए सी सिक्स प्लस एक्स, और बच्चों ये ओ एफ तो मैंने अभी बताया था, ये रेडियस है। अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं, ये पूरा कैलकुलेशन होगा। तो कैसे कैलकुलेशन करेंगे बच्चों हम इसको, हमने 14 प्लस एक्स और 48x ऐसे ही उतारा। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, सब में हाफ, हाफ इंटू फोर हमने कॉमन ले लिया, क्योंकि तीनों में, इसमें भी हाफ इंटू फोर, इसमें भी हाफ इंटू फोर, और इसमें से भी हाफ इंटू फोर हमने बाहर ले लिया। तो क्या बचा भाई, 14 plus half, half into four बाहर लोगे तो क्या बचेगा, एट प्लस एक्स, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचेगा बच्चों, हाफ इंटू फोर बाहर ले लोगे तो सिक्स प्लस एक्स, बिल्कुल कैलकुलेशन करनी है। फिर हमने लेफ्ट पोर्शन जो है हमारा वो हमने ऐसे ही उतार दिया, ठीक है, ये हमने ऐसे ही उतारा। बच्चों मैं 2 से इसको कैंसिल कर सकता हूँ, तो ये 2 आ गया। यहाँ पे अगर हम 14 में 8 ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा 22, 22 में 6 ऐड करेंगे तो बच्चों तो ये हो जाएगा 28, और प्लस एक्स और एक्स को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, टू एक्स, ठीक है। फिर हम कैलकुलेशन करते हैं, 2 की मल्टीप्लाई अंदर कर लेते हैं हम लोग। हमने लेफ्ट वाला पोर्शन ऐसे ही उतारा, 14 प्लस एक्स और 48x, ठीक है, बिल्कुल थोड़ी सी भी मिस्टेक नहीं करनी हमने। 2 की मल्टीप्लाई 28 में कर देंगे तो बच्चों कितना आ जाएगा, 56, ठीक है। और 2 की मल्टीप्लाई फिर हमें इसी 2 की मल्टीप्लाई इधर भी करनी है, तो ये हो जाएगा फोर एक्स। अब बच्चों ये जो रूट है ये उधर की तरफ जाएगा तो रूट उधर जाता है तो क्या हो जाता है, हमने पढ़ा है मैथ की कैलकुलेशन में, पहले हमने ये पूरा उतार दिया डिट्टो, ठीक है, और उधर जाके बच्चों ये हो जाएगा 56 प्लस फोर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, fifty six plus four six का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो अब आगे करते हैं हम लोग इसको। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, हमारा जो राइट हैंड साइड में था fifty six plus four x का होल स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से। और बच्चों इधर जो लेफ्ट हैंड साइड में है वो हमारा एरिया था फोर्टीन प्लस एक्स और बाहर से फोर्टी एट एक्स। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा कैलकुलेशन करते हैं बच्चों। फोर्टी, फोर्टीन प्लस एक्स और फोर्टी एट एक्स को हमने ऐसे ही उतारा। अब बच्चों हम क्या करते हैं, इसमें फोर कॉमन ले लेते हैं, तो फोर से फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करोगे तो फोर्टीन आ जाएगा और फोर से फोर एक्स को डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा। फिर ये पूरा का पूरा होल स्क्वायर हो गया। फोर का स्क्वायर अलग कर देते हैं बच्चों हम, ए प्लस बी के होल स्क्वायर से थोड़ा लेंथी हो जाएगा उसकी कैलकुलेशन, तो हमने इसको ऐसे ही उतारा और यहाँ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो गया। फिर फोर्टीन प्लस एक्स दो बार है बच्चों, तो हमने दो बार लिख लिया इसको, ठीक है, होल स्क्वायर मतलब दो बार है। अब बच्चों एक से ही कैंसिल हो गया, अब जो बच गया उसको दोबारा लिख लो भाई, तो होच पोच हो जाएगा वहाँ पे सारा का सारा एक ही जगह जो है। फिर सोलह से ये कट जाएगा, थ्री आ गया, ठीक है, फोर्टीन प्लस एक्स, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकलने जा रही है, ये इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा टू एक्स। तो बच्चों यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकल के आ गई है सात। अब अगर हमें निकालना क्या है बच्चों, हमें ए बी की लेंथ निकालनी है। ए बी की लेंथ है एट प्लस एक्स, तो अगर हम एट में एक्स ऐड कर देंगे, एक्स हमारा निकल गया तो ये आ जाएगा फिफ्टीन। उसी प्रकार से हमें जो ए सी है उसकी लेंथ भी निकालनी है और ए सी हमारा सिक्स प्लस एक्स है बच्चों, तो अगर हम सिक्स में एक्स जोड़ देंगे, एक्स हमारा निकल गया तो ये आ जाएगा थर्टीन। तो इस प्रकार से हमें ए बी और ए सी दोनों की लेंथ निकालनी थी।